फोकस है वो Aviation Stocks पर भी है। आज हम देख रहे हैं कि इसमें आ, कुछ एक्शन नजर आ रहा है। पूरी तरह से तो स्ट्रेंथ नहीं है, लेकिन स्पाइस जेट, इंटरग्लोब Aviation या फिर ग्लोबल वेक्ट्रा, यहां पर कुछ एरियाज में नजर डालें तो हम देख रहे हैं तकरीबन एक से साढ़े चार परसेंट की स्ट्रेंथ यहां पर दिखाई दे रही है। अब क्या कारण है इस तरह के एक्शन का, बताने के लिए मेरे सहयोगी कुशल गुप्ता जुड़ चुके हैं। कुशल, गुड आफ्टरनून, बताइए जरा Aviation स्पेस में क्या हो रहा है?
गुड आफ्टरनून नेहा। आप देखिए कल भी ये स्टॉक्स जो हैं, इनफैक्ट ये पूरा स्पेस जो है एक्शन में था और इसकी सबसे बड़ी वजह बनी जो भी इकरा की रिपोर्ट आती हुई दिखी है, जिसमें नवंबर का जो एयर ट्रैफिक डेटा है जो डोमेस्टिक स्तर पर है वो डेफिनेटली जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी सपोर्टिव है। अगर आप देखें ओवरऑल इंडस्ट्री के हिसाब से, ये कह रहे हैं कि नवंबर में जो घरेलू एयर ट्रैफिक है उसने एक करोड़ के आंकड़े को पार कर लिया है और ये एक करोड़ का जो आंकड़ा है ये पार अब फरवरी 2020 में लास्ट हुआ था, जहां पर ये जो आंकड़ा था वो करीब 1.23 करोड़ घरेलू पैसेंजर्स का था। अब आप देखिए पेंडेमिक के बाद एक करोड़ का आंकड़ा पहली बार ओवरऑल Aviation स्पेस में डोमेस्टिक एयर ट्रैवल में पार होता हुआ दिखा है। तो इससे क्लियर कट ये इंडिकेशंस हैं कि यहाँ पर जो सालाना चौंसठ परसेंट की ग्रोथ होती हुई दिखी है और मंथ ऑन मंथ आधार पर भी देखेंगे तो अक्टूबर के मुकाबले पंद्रह सोलह परसेंट की ग्रोथ हमें आती हुई नजर आ रही है पूरे एयर ट्रैफिक स्पेस में। तो लगातार आप देखिए यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, पर कहीं ना कहीं कुछ चुनौतियां, कुछ कंसर्न्स भी आगे नजर आ रहे हैं, जिसमें सबसे पहला डेफिनेटली हम जानते हैं कि जो ओमिक्रॉन का इशू है वो कहीं ना कहीं हो सकता है कि जो डिमांड रिकवरी हमें लगातार मंथ ऑन मंथ आधार पर आती हुई नजर आ रही है उसको थोड़ा सा ये हर्ट करता हुआ नजर आए। और दूसरा सबसे बड़ी वजह आप देखिए कच्चा तेल जिस तरह से, और खासकर जो एटीएफ है उसकी कीमतों में बहुत तेज उछाल पिछले साल के मुकाबले करीबन सड़सठ परसेंट का होता हुआ दिखा है। तो ये थोड़े से डैम्पनिंग फैक्टर हो सकते हैं ओवरऑल डिमांड रिकवरी में, बट डेफिनेटली जिस तरह के नवंबर में आंकड़े आते हुए दिख रहे हैं इकरा की रिपोर्ट के अनुसार, वो पूरे Aviation स्पेस के लिए काफी उत्साहजनक है।
बिल्कुल, और इनफैक्ट क्योंकि Aviation से हम देखते हैं टूर एंड ट्रैवल या होटल सेक्टर्स भी जुड़े होते हैं। हाल फिलहाल में इनफैक्ट मुझे याद है कि इसी हफ्ते हम होटल सेक्टर पर भी नजर डाल रहे थे और किस प्रकार से जो ऑक्यूपेंसी है वो प्री पैंडेमिक लेवल से भी बेहतर प्रदर्शन वहां पर होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये ऑल इन ऑल हम कह सकते हैं कि aviation, hotel, tours and travels, इन सब की अगर बात करें तो काफी हद तक जो ओमिक्रॉन नया वेरिएंट है कोरोना वायरस का, उसको लेकर जो कंसर्न्स अब ईज होते हुए दिख रहे हैं, तो हम देख रहे हैं कि ऑल इन ऑल मार्केट की इंक्लूसिव पार्टिसिपेशन नजर आ रही है। शुक्रिया बहरहाल कुशल आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और Aviation Sector में क्या कुछ बजिंग है वो दर्शकों के सामने रखने के लिए। चलिए।